असलाम लुक्म विवर्स मैं हूँ एसान अली लाहूर रेल स्टेट के चैनल से मेरा कॉंटेक्ट नंबर है प्लस नाइट टू-3-0-1-1-6-8-1-6-2-8 विवर्स आज हम बात करेंगे डियेचे लाहूर फेस 7-Z1 ब्लोक के मतलिक विवर्स विडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूंगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकर रेल स्टेट से मतलिक आने वाले हमारी लेट टेस्ट विडियो से आप अपडेटिड रह सके विवर्स यह मैंने आपको एंटर किया है फेस 7-Z1 के परपोर्शन से और इसमें आपको राइट साइड पे जो नमरिंग नज़र आ रही है वो 300 की है लाफ्ट साइड पे भी 300 की नमरिंग है राइट साइड पे आपको कटिंग के साथ बाउंटरी नज़र आएगी यहां पर यह जो लास्ट पे रिया यह बैसिकली स्टिल प्राइवेट लैंड है किसी के पास है और इस ने डी एच ने अभी तक इसको बाहिन ही किया है इसके साथ बैसिकली अभी रोड जो बाहिन निकल आई यह अंडर डिवैलमेंट है आपको दिखाने का मकसद भी यह ही उसके ओपोजिट जो बनता है वो बैसिकली गॉल्फ कोर्स है और इसके लेफ साथ पे गॉल्फ कोर्स एसाथ डबली ब्लोग है राइट साथ पे जैड वन है यह दूसरे के बिलकुल पैरलल चलते हैं यहां पर आपको फेस साथ जैड वन के लियर पोजिशन में मैं एंटर कर रहा हूं यहां पर अभी इस टील डिवेलमेंट का का म और है यह स्टील अभी रोड जो ए वो अंडर कंस्ट्रक्षन है यहां पर राइट साइड पे डिखाया जो प्राइवेट साथ लैंड है यह इसकी main की back बनती है यहाँ पर आपको 400 से 500 की numbering जो है जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जाएंगे इंटीज हो जाएगी यहाँ पर construction थोड़ी relatively कम है और इसका जो main area, main core area वो आगे की तरफ में आपको जहां ले जा रहा हूँ वहाँ पर आपको नज़र आएगा तकरीबवां कोई 500, 600, 700, 800 की numbering जो main core area बनता है phase 7, Z1 का यहाँ पर यह main की back की back है और यहाँ पर आपको 500 की numbering नज़र आती है राइट साइट पर 600 की numbering जो है लेफ साइट पर जो है वो 500 की numbering है यहाँ पर राइट पर यह आपको horizontal strips नदर आएंगी यहाँ पर जैसे जैसे नीचे हम जाते जाएंगे यहाँ पर 600, 700 और 800 की numbering जो है वो स्टार्ट हो जाएगी यहाँ पर rates जो देखने को मिलते हैं वो almost 240, 250 के round है जैसे आप boundary के नेरबाय चले जाएंगे तो आपको 225, 230, 235 के round पी रेट देखने को मिलेंगे यहाँ पर development boundary के साथ साथ कुछ roads आसे हैं जिसकी DHX still का रहा है और उसके अंदर अभी construction जा रही है DHX की तरफ से यह जो area आपको दिखा रहा हूँ यह basically 600 से 700 की numbering की तरफ जा रहा है यहाँ पर आपको construction थोड़ी देखने को कम मिलती है उसकी reason यह है कि DHX ने phase 7, Z1 को possession थोड़ी लेट दिया है यहाँ पर construction भी इस वज़ा से कम है development थोड़ी लेट की है DHX ने और इसी वज़ा से rates भी थोड़े है यहाँ पर आपको बाकी डबली और दूस्टे ब्लॉफस इनस पर moderate नजर आते है यहाँ पर with the timing जैसे जैसे construction मजीद होती जाएगी rates आपको आप नजर आएंगे यहाँ पर आपको builder भी still involved with the timing हो रहा है market में boom है यहाँ पर buying selling काफी जादा हो रही है rates काफी जादा increase हुए है और salary फिलाल currently अच्छे income generate कर सकते है और buyer अगर अभी buy करता है और इसको थोड़ा long term hold करता है तो वो इसमें अच्छे अच्छा profit कमा सकता है यहाँ पर यह जो numbering है इसमें आपको यह 700 की numbering की तरफ जा रहा है यह 600 की numbering थी उपर वाले portion की और यह नीचे की तरफ जाते हुए left side पे आपको 700 800 की numbering नज़र आएगी और यह basically आपके opposite जो आपको block नज़र आगा Z1 के यह basically Y block का area और इसके अंदर आप बिल्कुल इसको consider कर सकते हैं Y और Z1 को parallel लेकिन Y के अपर portion में आपको construction थोड़ी जाज़ा नज़र आएगी इसकी निस्पत है और इसकी reason यह आपको मैंने बताई है कि Z1 में basically development थोड़ी late की आड़ी है बट यह एक दूसरे के parallel construction में भी आजाएंगे क्योंकि यह अपर थोड़ा सा area बनता है और यह Y block आपको opposite में नज़र आ रहा है यह उसका overhead water tank है यह face 7 main boulevard है जिससे interconnect करता है Z1 और यह आपको जो entrance नज़र आ रही है यह basically thousand की नमरी का 900 की नमरी का यह जोड़ा boundary का area यहाँ पर आपको जो rates देखने को मिलेंगे आपको मैंने बताया 225, 230, 235 के round आएंगे क्योंकि यह basically boundary की nearby area बन जाता है यहाँ पर construction भी थोड़ी relatively कम है और face 7 Z1 का जो आपको area नीचे दिखाया main का facing y वहाँ पर आपको main road पे 275, 280, 290 के round देखने को मिलते है और यह जो left side पर आपको नज़र आ रहा है यह garden of area यह basically private university land है जो still अभी university announced है यह basically कोई गाउं या कोई किसी किसम का drawback नहीं है maybe future में DHS को buy कर ले और यह face 7 में मर्द हो जाए उसके opposite e-block basically इस private land के जो है वो बेदियां road से interconnect करता है और वो basically face 6 का area है और मेरे ख्याल है आप इसको assume कर सकते हैं कि DHS future में इसको buy कर ले क्योंकि main यह basically area बनता ही DHS का है और जितना भी private land है DHS ही इसको buy कर सकता है और right side पर आप देख सकते हैं कि आपको जो numbering नज़र आ रही है वो basically 600 की numbering 700 की numbering जैसे जैसे उपर वापर सकता जा रहा हूँ यहाँ पर numbering increase करते जा रही है यह basically private आपको मैंने बताया था land के साथ एक road है जिसको DHS सरकारी अभी still construction जा रही है यहाँ पर DHS को future में हतम करके इसको मजीद area को plane कर देगा जो basically Z1 की जो progress है उसको और इसके जो grooming है उसके अंदर मजीद इसमें चाम आ जाएगा यहाँ पर आपको जो numbering का right side पर यह मजीद उपर आते हुए 600 और 500 की numbering स्टार्ट हो जाती है यह exit है basically अपर portion की तरफ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर अब इस्ट्रील कंस्रक्शन डिया चेका रहा है प्राइविट लैंड है पॉल्स भी आपको नज़र आ रहे हैं यह basically प्राइविट लैंड की जो electricity है उसी के पॉल्स है और इसको आपने मजीद अगर explore करना हो आप मुझे contact कर सकते हैं किसी किसम की assessment चाहिए हो किसी किसम की buying selling करनी हो आपने आप मुझे contact कर सकते हैं मेरा contact number है Thank you so much viewers